प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं ट्वेल्थ क्लास का हिंदी अनिवार्य का जयपुर ज़िले का पेपर है ये। तो चलिए इसके सॉल्यूशंस को बता देता हूँ मैं आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर को। और आपने अगर जयपुर ज़िले के हैं तो आपका तो क्वेश्चन पेपर आपके पास होगा, लेकिन आप किसी दूसरे ज़िले से हैं तो इस क्वेश्चन पेपर को देख करके आप अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हैं अगर आपका हिंदी का पेपर नहीं हुआ है तो। ये साहित्य का जीवन के साथ गहरा संबंध है, ये वाला पैसेज है। इस पैसेज को पहले आपको पढ़ना है, देख लीजिए इस पैसेज को, इतना बड़ा पैसेज है, आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं जिसके पास ये पेपर नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं हम इसके गद्यांश की। तो यहाँ पर क्या है, साहित्य का जीवन के साथ गहरा संबंध है। साहित्यकार अपनी पैनी दृष्टि से देखता है और संवेदनशील मन से उसको अभिव्यक्त करता है। चारों ओर देखें गए सत्य और भोगे हुए यथार्थ को कभी कल्पना के रंग में रंग कर तो कभी ज्यों का त्यों पाठक के सामने प्रस्तुत कर देता है साहित्यकार। तो यहाँ पर जो देखेंगे आप, साहित्यकार का बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है, साहित्यकार साहित्यकार साहित्यकार। तो यहाँ पर हम जो है इस पैसेज का जो क्या रखेंगे, गद्यांश साहित्यकार, ठीक है, ये समझ में आ गया, गद्यांश क्या हो जाएगा, साहित्यकार। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया साहित्यकार और समाज का संबंध कब दिखाई देता है। और इसका दूसरा अगर आप गद्यांश के दो तीन आप मतलब शीर्षक लिख सकते हैं, दोनों तीनों शीर्षक सही होते हैं अगर उससे मैच करते हैं तो। एक तो साहित्यकार हो जाएगा और एक आप बोल सकते हैं साहित्यकार और समाज हो सकता है, ठीक है, ये भी आप बता सकते हैं। उसके बाद में दूसरा जो क्वेश्चन है, साहित्यकार और समाज का संबंध कब दिखाई देता है, तो साहित्यकार जब समाज को अपने मन की बात सुनाता है तो साहित्यकार और समाज का संबंध स्पष्ट दिखाई देता है। स पार्ट में जो पूछा गया है, साहित्यकार में किसे देखने की अद्भुत शक्ति होती है, तो उसमें सौंदर्य को देखने की और परखने की अद्भुत शक्ति होती है। अगला क्वेश्चन है, साहित्यकार की दृष्टि व मन की विशेषता बताइए। तो ये सारे के सारे आंसर्स जो आप देख रहे हैं ये सारे आपके पैसेज में लिखे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि हमने बनाया है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे पैसेज जब पढ़ते हैं तो पैसेज को ढंग से पढ़ लें और डायरेक्ट आप आंसर लिख सकते हैं। पैसेज सबसे आसान होता है आपके, अगर इंग्लिश और हिंदी दो सब्जेक्ट को आराम से क्लियर करना है तो पैसेज को सॉल्व करना सीखिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, मैं हर चीज़ की आपकी हेल्प करता रहूँगा। यहाँ पूछा गया है साहित्यकार की दृष्टि व मन की विशेषताएं बताइए। तो साहित्यकार की दृष्टि जो है पैनी होती है, उसमें सौंदर्य को देखने और परखने की अद्भुत शक्ति होती है। और साहित्यकार का जो मन है वो संवेदनशील होता है, समाज को अपने मन की बात वो सुनाता है और समाज का संबंध जो है उससे बिल्कुल साफ दिखाई देता है, यानी कि दोनों का संबंध जो है साफ दिखाई देता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे अपठित पद्यांश है निर्भय स्वागत करो मृत्यु का। तो यहाँ पर ये मृत्यु वाला है आपका पैसेज। इस पैसेज को यानी कि आपका गद्यांश है, इस गद्यांश को पढ़ने के बाद में यहाँ पे आंसर्स देने हैं। तो चलिए मैं आंसर्स बता देता हूँ। इस पैसेज का अगर कोई स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो ले सकता है, ठीक है। यह पैसेज है, पैसेज का यहाँ पे आंसर है। देखिए अब बताता हूँ। पहला पहला है, मृत्यु को विश्राम स्थल क्यों कहा गया? तो मृत्यु को विश्राम स्थल कहा गया है क्योंकि मृत्यु मृत्यु वह स्थान है जहाँ मनुष्य अपने जीवन भर की थकावट को दूर कर विश्राम प्राप्त करता है। यानी कि उसको अब वहाँ पे मृत्यु के बाद में कोई काम ही नहीं है। जहाँ मनुष्य अपने पुराने शरीर को त्याग कर नया शरीर धारण करता है और पुनः नवीन जीवन की यात्रा पर अग्रसर होता है। ब पार्ट जो पूछा गया, कवि ने मृत्यु की तुलना किससे और क्यों की है? तो कवि ने मृत्यु की तुलना एक नदी से की है जिसमें नहाकर मनुष्य जीवन भर की थकान को दूर करता है। वह उस मृत्यु रूपी नदी में अपने शरीर रूपी पुराने वस्त्र को बहा देता है और पुनः दूसरे नए जीवन रूपी वस्त्र को धारण कर लेता है। अब सब पार्ट जो है, सच्चे प्रेम की क्या विशेषता बताई गई है? तो कवि कहता है कि सच्चा प्रेम वही है जिसमें आत्मा, आत्मत्याग की भावना होती है, अर्थात आत्मत्याग पर ही सच्चा प्रेम निर्भर करता है। सच्चे प्रेम के लिए यदि हमें अपने प्राणों को भी निछावर करना पड़े तो हम पीछे नहीं हटना चाहिए। इस तरह से इसके आंसर्स हो जाएँगे। आपने कैसा आंसर लिखा है आपको पता होगा। मैं जो आंसर्स बता रहा हूँ हंड्रेड नहीं दो हज़ार परसेंट बोलता हूँ, इतना बड़ा, इतना परसेंट करेक्ट है, ठीक है ना, ध्यान रखना आप, कोई दिक्कत नहीं होगी। सच्चे प्रेम की क्या विशेषता बताई गई है तो आपको मैंने ये बता दिया। उसके बाद में आपका द पार्ट है, सच्चे प्रेम को निष्प्राण कब कहा गया है, कब कहा गया है? तो कवि कहता है कि बिना त्याग के प्रेम प्राणहीन या मृत है, त्याग से ही प्रेम में प्राणों का संचार होता है, अतः सच्चे प्रेम के लिए प्राणों का बलिदान करने के, करने को भी सदैव प्रस्तुत रहना चाहिए। यानी कि निष्प्राण कब कहा गया है? जब आपका त्याग का, त्याग के प्रेम का आपका प्राण है, मतलब कवि कहता है कि बिना त्याग, यानी कि अगर त्याग नहीं है तो समझ लीजिए कि आप निष्प्राण हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है यहाँ पे खंड ग, खंड ख, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पे 300 शब्दों में आपको निबंध लिखना है। तो यहाँ पर आप किसी पे भी लिख सकते हैं। मैंने आत्मनिर्भर भारत मेक इन इंडिया पे लिखा है, तो इस तरह से ये निबंध है, आप देख सकते हैं। पहले देख लीजिए, इतने पार्ट को आप देख लेना, क्योंकि निबंध को पढ़ के समझाना ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। केवल आपको निबंध जब आपको समझ में आ जाना चाहिए, बस इतना ज़रूरी है। तो निबंध जब आप लिखें तो उसमें हर चीज़ बहुत ही मतलब सम्मानजनक रूप से लिखी होनी चाहिए, नहीं तो आपको नंबर सही तरीके से नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपका निबंध है, यहाँ पर आपने देख लिया। और इससे थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ तो मैं आपको और भी जो यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे कि यहाँ पर थोड़ा सा क्या है कि मात्राएँ हट गई हैं, तो वो जो है गलती से मात्राएँ हट गई हैं, तो उसके आपको आवश्यकता नहीं है चिंता करने की, आप समझ जाएंगे कि उसमें मात्राएँ कौन सी लगनी है। तो यहाँ तक कि आपने मेरे हिसाब से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा यहाँ तक। अब मैं यहाँ से आगे का दिखा देता हूँ। यहाँ से आगे का ये जो है ये बचा हुआ पार्ट है। तो यहाँ तक आपका ये निबंध है जो 300 शब्दों में लिखना था। आप आराम से इसको याद कर सकते हैं, आने वाले समय में आपके शायद काम आएगा वार्षिक परीक्षा में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर है चौथा क्वेश्चन, जिसमें आपसे पूछा गया है, सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की ओर से एक अर्धशासकीय पत्र पुलिस महानिदेशक राजस्थान जयपुर को लिखा जाए, जिसमें बोर्ड परीक्षा प्रश्न पत्र की सुरक्षा का आग्रह हो। तो अथवा बाद में देखेंगे, हम पहले देखते हैं इसको। तो सबसे पहले जो है सचिव है तो अपना नाम जो भी आपको, आपकी मर्जी अपना नाम लिखें, फिर नीचे सचिव और जो भी एड्रेस दिया गया माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर, तो उसका हम एड्रेस दे देंगे। दिनांक आपकी मर्जी है, मैं आज की डेट चाहता तो डाल सकता था और आपकी मर्जी आप किसी भी डेट को डाल सकते हैं। और यहाँ पर जो है इस तरह का एक क्रमांक संख्या होती है, तो इस क्रमांक संख्या को इसी तरह से आप याद कर लें। और इसके बाद में यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं बस, लेकिन आ, अ, श, प, क्र, म जो है ये ना, ये क्रम, ये क्रम लिखा हो जाता है क्योंकि ये कार्यालय लेटर है उसमें क्रम ज़रूर मेंशन करना होता है, अदरवाइज़ उस लेटर का कोई महत्व नहीं रहेगा। तो ये चीज़ एकदम बहुत ज़रूरी है जिसको आपको मेंशन करना होगा। ये चीज़ आपने देख ली। अब आगे बढ़ते हैं, लिखना क्या है, प्रिय मल्होत्रा जी, जो भी आप जिसको लिखना चाहते हैं, आप तो आपने तो लिख दिया, अब जिसको लिख रहे हैं उसका नाम लिखेंगे। अब उसके बाद में इनको बताएंगे। तो इसमें ज़्यादा विशेष मतलब टिप्पणी नहीं लिखी जाती, इसमें बिल्कुल सही सटीक वर्ड यूज़ किया जाते हैं जो आपको ज़रूरत है। वहाँ पे हेलो हाय हेलो नहीं होता है। तो देखिए, प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक परीक्षाएं 10 मार्च से आरंभ होने जा रही हैं। इसमें प्रदेश के 35 लाख विद्यार्थी सम्मिलित हो रहे हैं। परीक्षाओं के प्रश्न पत्र प्रदेश के थानों में रखवाने के निर्देश हैं जो कि 8 मार्च तक पहुंच जाएंगे। प्रश्न पत्रों की गोपनीयता व सुरक्षा की दृष्टि से आप व्यक्तिगत तौर पर तौर से अपने अधीनस्थ अधिकारियों को निर्देशित कर सहयोग प्रदान करें। देखिए, बहुत सिंपल सा और साफ-साफ वर्ड में यह समझा दिया गया कि आपका आ, क्या चाहिए हेल्प, ठीक है। इससे विद्यार्थियों के भविष्य की सुरक्षा के साथ साथ प्रदेश की छवि भी बनी रहेगी। सधन्यवाद। उसके बाद में भवदीय आपका हस्ताक्षर जो हो जाएगा और जो आपने ऊपर नाम लिखा था अब वो नाम नीचे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है आप कहाँ से लिख रहे हैं, क्योंकि आपका एक और एड्रेस था लेटर में आपने देखा होगा, तो आप लिखेंगे यहाँ पे सेवा में श्री हरचरण मल्होत्रा या जो भी आप सूरज मल्होत्रा या फिर कोई भी आपका नाम अपना लिख लें, पुलिस महानिदेशक रा, राजस्थान जयपुर, ये एड्रेस वो डालना है जो लेटर लिखने के लिए आपको ऊपर दिया गया था, ठीक है। ये वाला बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये चीज़ें ही एग्जामिनर केवल आपको यहाँ देखेगा, ठीक है। इसमें एक चीज़, ये चीज़ मेंशन करता है, उसके बाद वो देखता है कि आपने ये ये ज़रूरी नहीं कि ये पढ़े, लेकिन ये पढ़ता है तो अच्छी बात है। और कभी-कभी क्या होता है एग्जामिनर जल्दी में नहीं पढ़ता है, वो देखता है आपने नीचे क्या सही लिखा है जो चीज़ Question पेपर में दी गई है, बस ये चीज़ अगर उसने देख ली तो आपने मतलब समझ लीजिए आपका सही है। इसी का अथवा पार्ट में जो था सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की ओर से अर्धशासकीय पुलिस महानिदेशक, अच्छा ये इसका अथवा पार्ट वाला ये तो मैंने क्वेश्चन करवा ही दिया। इसका अथवा पार्ट वाला ये था, राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर की ओर से एक वे विज्ञप्ति प्रा, प्रारूप तैयार कीजिए जिसमें परीक्षाओं की तारीख परिवर्तित करने की सूचना दी गई हो। तो देखिए, अगर आप इस टाइप के लेटर्स जितने भी आप चाहते हैं सारे लेटर्स करवा दूंगा और उनमें से आपको एक गारंटीड 100% श्योर आपका लेटर जो है आएगा किसमें, आपके वार्षिक परीक्षा में, ठीक है।
तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आप दोनों में से कोई सा एक कर सकते थे, मैंने एक करवा दिया है। इसके बाद में निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर आलेख लिखना है आपको। तो मैंने जो है आलेख लिखा है ना, वो आपका लिखा है यहाँ पर देख लीजिए आप, बाल श्रम और उपेक्षित जीवन है आपका एक तो, ठीक है। और उसके अलावा क्या क्या है देख लीजिए यहाँ पर जो है, एक मिनट में बता देता हूँ आपको। यहाँ पर जो है पूरे भारत में कुछ उद्योगपतियों एवं व्यापारियों की भागीदारी से बाल श्रम, बाल श्रम उसके कम उम्र के बच्चों द्वारा किया गया एक अवैध कार्य है। उद्योगपतियों एवं व्यापारियों ने आमतौर पर कम खर्चे में कम से कम समय में कुशल कार्य के कारण बाल श्रम को चुना है। समझ गए, कम से कम खर्चा होता है, इनको पैसे कम देने पड़ते हैं। बच्चे आमतौर पर अपनी गरीबी और शिक्षा की कमी के कारण बाल श्रम में शामिल हो जाते हैं। लोग जो बहुत गरीब हैं और अपने दो समय के भोजन और कपड़े का प्रबंध नहीं कर सकते, अपने बच्चों और बच्चों की शिक्षा के लिए स्कूल भेजने के बजाय सबसे कम भुगतान पर कुछ काम करने के लिए भेजने को मजबूर हो जाते हैं। तो इस तरह से आपको ये लिखना था, क्योंकि ये आलेख है और आलेख बहुत ही सटीक तरीके से लिखा जाता है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। आलेख को लिखना आना चाहिए आपको और आलेख बड़ा नहीं होता है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, आपका फीचर लिखना है। फीचर है जो मैंने यहाँ लिखा है भारत पर आतंकवाद की छाया पे, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है, किसी पे भी लिख सकते हैं। तो इस युग में आतंकवाद की काली छाया इतनी छा गई है कि चारों ओर असंतोष की स्थिति पैदा हो रही है। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा आप आराम से पढ़ लेना, क्योंकि मैं पढ़ूंगा कोई फ़ायदा नहीं है, आप पढ़ोगे तो आपको अच्छी अच्छा भी लगेगा और याद भी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो आप पूरा का पूरा एक बार इतना, और इसके बाद में थोड़ा सा जो बचा हुआ है इतना ही पैराग्राफ आपको नीचे दिखाऊंगा मैं। तो ये रहा दूसरा पैराग्राफ, ठीक है। तो ये है आपका इसका आंसर। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया, इसमें पूछा गया है विचार व्यक्त करने, मनोभावों को कहने तथा प्रकट करने का साधन जो है वो क्या है, हमारा भाषा। उसके बाद में दूसरा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया जहाँ मुख्यार्थ की बाधा होने पर रूढ़ या प्रयोजन के कारण मुख्यार्थ से संबंध अन्य अर्थ लक्षित हो, वहाँ शब्द शक्ति लक्षणा होती है। उसके बाद में नेक्स्ट जो है इसमें रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। तो इस तरह से ये दोहे का जो अलंकार है वो बताना है, तो इसमें है श्लेष अलंकार, ठीक है, बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया अलंकार की विशेषता क्या है, तो काव्य की शोभा को बढ़ाना, यानी कि किसी चीज़ को हम लय में बोल सकते हैं ना, तो यही अलंकार काम करता है, लय, लय की बात करता है। ये जैसे आप गाना देखते हैं तो गाना भी एक लय होती है, ठीक है ना, ये लय पे ही अलंकार के विशेष पे काम करता है, ये नहीं कि हाथ का हाथ कहीं और पैर कहीं और सिर कहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन जो है उसकी बात करें तो ग्यारहवां क्वेश्चन है, मोशन शब्द का हिंदी अर्थ होता है। तो मोशन शब्द का जो हिंदी अर्थ होता है वो है प्रस्ताव, जिसने ये टक किया है वो भी सही है। और यदि आप नेक्स्ट जो भी अपना क्वेश्चन पेपर भेजना चाहते हैं या जो हो चुके हैं जिसका सॉल्यूशन आपको नहीं मिले उनको भेजना चाहते हैं तो eight four six nine zero double two five six eight, ठीक है, इस नंबर पे आप भेज सकते हैं, ठीक है, ये नंबर आपको ध्यान रखना है। तो इस नंबर पे आप भेज देंगे तो आपका सॉल्यूशन जो है कंप्लीट मिल जाएगा। लेकिन पेपर को जब भी भेजें तो साफ भेजें। जिस स्टूडेंट ने ये पेपर भेजा है काफ़ी साफ भेजा है, आपको भी दिख रहा है, मुझे भी दिख रहा है कि इसमें जो जो लिखा है वो सब सब कुछ स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एलिजि एलिजिबिलिटी शब्द का हिंदी मतलब एलिजिबल मतलब पात्रता, ठीक है, जो काबिल हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया बारह क्वेश्चन। तेरहवा क्वेश्चन खंड ग है आपका, ये जो कि आपका सप्रसंग व्याख्या करनी है और इसी का जो अ पार्ट है आप देख रहे हैं, इसको स्क्रीनशॉट ले लेना जिस विद्यार्थी के पास पेपर नहीं है, और इसका अथवा पार्ट ये है, ठीक है। तो जाने क्या रिश्ता है, जाने क्या नाता है, और जितना भी उड़ेलता हूँ भर भर फिर आता है। तो ये है आपका जो पैसेज, इसके बारे में हमने यहाँ पे व्याख्या करने का पूरा का पूरा जो है आपको बता दिया है कि कैसे करना है, ठीक है। तो आप इसको पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो पैसेज है इसका आंसर हमने दे दिया। अब आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपका जो पूछते हैं, चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। ये रहा question number nine, question number nine. अच्छा, ये हमने उसी पेज पे आंसर दे दिया था, चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पर जो है आपका ये तो पार्ट हो गया। अब इसमें जो है तेरहवा नंबर क्वेश्चन में देख रहे हैं आप कि एक तो ये है कि इस पद्यांश की आपको व्याख्या करनी है और ये तो दोनों में से मैंने ये आंसर आपको बता दिया था ऊपर। उसके बाद में यहाँ पर जो है अब ये तो पद था और यहाँ पर है गद्य, तो इस गद्य में से किसी एक का पद्य मतलब आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो ये गद्य आप देख सकते हैं, ये गद्य यहाँ पे कंप्लीट हो गया और ये अथवा पार्ट जो है ये एक और है दूसरा, तो आप इसको भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें दिए गए प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो ये देखिए आपका अ पार्ट में आया है दशाओं को मृदंग की तरह बजाने का क्या तात्पर्य है, और दूसरा है भाषा को सहूलियत से बरतने से क्या अभिप्राय है, और तीसरा है पर्दे पर वक्त की कीमत कवि का उक्त वाक्य से क्या आशय है स्पष्ट करना है। भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी, ये प्रश्न पत्र पहले ही मैंने सॉल्व करा दिया है। तो अगर आपने बारहवीं क्लास का जो पेपर देखा होगा किसी दूसरे जिले का तो उसमें आपको इनका आंसर बहुत सारे मिल जाएंगे। महामारी फैलने के बाद गांव में सूर्योदय और सूर्य अस्त के दृश्य में क्या अंतर होता था, और उसके बाद में सोलह नंबर है कवि कुंवर नारायण अथवा लेखिका महादेवी वर्मा का जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय देना है। तो आपको या तो इसका देना है या तो इसका देना है, ठीक है। और आपका जो बोर्ड पेपर है, मैंने ट्वेल्थ क्लास का जो बोर्ड पेपर है वो सॉल्व करवाया है, तो उसमें जीवन परिचय लिखा गया है। आपने अगर वो पढ़ा है तो आपको इसका भी आंसर मिल जाएगा। तो आपको जो आंसर्स मिलेंगे रिलेटेड वीडियो मिलेंगे, ऐसा नहीं कि आपने एक ही वीडियो देखा और आप चाहते हो कि सारे आंसर्स मिल जाएँ, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। जहाँ पर जिस प्रश्न पत्र के सारे आंसर्स देने होंगे, जहाँ पे आंसर्स वो नए हैं तो वो ज़रूर दिए जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट जो है खंड ख आपका घ आ जाता है सत्रह नंबर क्वेश्चन, निम्न प्रश्नों के एक वाक्य में उत्तर देना है। सिल्वर वेडिंग पाठ के लेखक और कथानायक का नाम बताना है। और ये सारे चीज़ें ये आपके बुक से हैं जिनको आप आसानी से देख सकते हैं, और जो चीज़ें आप आसानी से नहीं कर सकते थे उनको मैंने आंसर्स दिए हैं आपको। यशोधर बाबू को कौन सी सवारी निहात निहायती बेहुदा लगती थी, ये आपको बताना है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है, यशोधर बाबू के परिवार में कितने सदस्य से सदस्य थे संक्षेप में बताइए, यानी कि कितने टोटल सदस्य थे और उनके नाम क्या थे, बस ये लिखना है आपको। इसके बाद में द पार्ट है, सिल्वर वेडिंग कहानी की मूल संवेदना क्या है। अठारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर 150 शब्दों में। अ पार्ट है, यशोधर बाबू की पत्नी समय के साथ ढल सकने में सफल होती है, लेकिन यशोधर बाबू असफल रहते हैं, ऐसा क्यों हुआ, ये आपको बताना है। अथवा में पाठ जो पूछा गया इसका अंतिम प्रश्न, इसमें पूछा यशोधर बाबू का पाठ के आधार पर चरित्र चित्रण आपको कर देना है। आप अगर देखेंगे जाएंगे model paper तो आपको सब मिल जाएगा। 2022 के मॉडल पेपर्स भी मैं सॉल्व करा रहा हूँ। आपने अपना क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाने के लिए हमारे eight four six nine zero double two five six eight इस व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ इन वीडियोस से आप लोगों की हेल्प मिलेगी। और जितने भी जिले के पेपर्स अगर आप पढ़ते हैं तो वाकई में मैं गारंटी दे सकता हूँ, अगर आप जब फाइनल ईयर का एग्जाम देंगे तो नाइन्टी प्लस स्कोर ला सकते हैं। नाइन्टी प्लस बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ मैं आपको, लेकिन जबान है क्योंकि पिछले दो सालों से मैंने इस चैनल पे जो एक्टिव हुआ हूँ और दो सालों से वो काम किया है जो पूरे हिंदुस्तान ने नहीं किया, कि बच्चों की पूर्ण रूप से परीक्षा की तैयारी करा देना। चैप्टर तो मैं आपको बाद में कराऊंगा, और चैप्टर में जो है मैं आपका टेंथ तक ही करवाऊंगा, ट्वेल्थ क्लास के चैप्टर्स नहीं कराऊंगा। चैप्टर्स अगर ट्वेल्थ क्लास के कराने होंगे तो फिजिक्स केमिस्ट्री कराऊंगा। उसके अलावा सॉल्यूशंस तो मैं सारे दे दूंगा, सॉल्यूशंस की चिंता नहीं है, मेरे पास सारा नॉलेज है, आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, सब कुछ मुझे पता है। तो मैं स्पेशली आपके सॉल्यूशंस सारे विषय के दे दूंगा, ठीक है। आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। Thank you very much, have a good day.